तेलंगाना में प्रधानमंत्री मोदी ने दलित सम्मेलन को संबोधित करते हुए एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने नीतीश कुमार पर निशाना साधा, रामविलास पासवान को अपना करीबी दोस्त बताया और एक तरीके से ये भी बताने की कोशिश की कि आखिर चिराग पासवान के मन में नीतीश कुमार के लिए इतनी टीस क्यों है। और इस बात के बाद, प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान के बाद चिराग पासवान ने खुद एक बयान जारी किया है और अपने फेसबुक वॉल से भी उनके समर्थकों की तरफ से भी दिए जा रहे हैं, जिसमें कहा गया है और pashupati paras पर भी इनडायरेक्टली निशाना साधा जा रहा है कि वो लोग लगातार आरोप लगाते रहे हैं कि 2020 के विधानसभा चुनाव में एनडीए का साथ चिराग पासवान ने छोड़ा था। तो चिराग पासवान का ये कहना है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी, मोदी भी ये जानते हैं कि क्यों चिराग पासवान एनडीए छोड़ करके अकेले चुनाव लड़े थे 2020 में। हमारे साथ pashupati paras की जो पार्टी है RLJP, उसके प्रवक्ता है चंदन सिंह जी। चंदन सिंह जी, प्रधानमंत्री मोदी जी का भी बयान सुना होगा आपने और चिराग पासवान की तरफ से उनके बयान के बाद जो बयान जारी किया गया है वो भी देखा होगा आपने। क्या कहना चाहते हैं, पहला रिएक्शन आपका क्या है आपकी पार्टी का?
देखिए, तेलंगाना में माननीय प्रधानमंत्री जी ने आदरणीय नीतीश कुमार जी पर निशाना साधा है और जिस तरीके से विगत दिनों विधानसभा में घटनाक्रम बीते हैं, वो चाहे माननीय मुख्यमंत्री जी का सेक्स पे ज्ञान हो या फिर जिस तरीके से बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय जीतन राम मांझी जी पर तू तड़ाक कर संबोधित करना हो और एक अमर्यादित टिप्पणी करना हो, उस पर माननीय प्रधानमंत्री जी कह रहे थे।
जी। जी।
ठीक है, अच्छी बात है, चूंकि इससे पहले भी एनडीए की बैठक में चिराग पासवान को माननीय प्रधानमंत्री जी ने गले लगाया था।
जी।
और इस विषय को चूंकि देखिए ये दलित अस्मिता से जुड़ा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आप बिहार के एक लंबे समय से मुख्यमंत्री हैं तो आप आप कैसे एक बिहार के दलित नेता को इस तरीके से अमर्यादित अशोभनीय टिप्पणी आप कर सकते हैं? तो ये कहीं भी उचित नहीं है। इसकी भर्त्सना तो देश भर में वो चाहे किसी भी दल का नेता हो वो कर रहा है। लेकिन जिस तरीके से चिराग पासवान माननीय प्रधानमंत्री जी के वक्तव्य को अपने सर्टिफिकेट के तरह देख रहे हैं, हम इसे कतई सही नहीं मानते हैं। 2020 में चिराग पासवान ने एक बलंडर गलती की और 136 सीट पर चुनाव लड़ा, जिसमें 6 सीटें भारतीय जनता पार्टी ने भी लूज की, राघोपुर हो या फिर भागलपुर हो या फिर कई ऐसे विधानसभा की सीटें थी जहां भारतीय जनता पार्टी बहुत आराम से चुनाव जीतती, लेकिन चिराग पासवान के हठधर्मिता के कारण वो विधानसभा चुनाव वहां पर हारी। और चिराग पासवान उसको रफू नहीं कर सकते हैं कि मैं नीतीश कुमार से इतना दुखी था चूंकि मेरे पिता को अपमानित किया। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में लोक जनशक्ति पार्टी थी और उस समय जनता दल यूनाइटेड भी उसी गठबंधन में था। 2019 के अगर लोकसभा के आप चुनाव देखिएगा तो हम लोग सब साथी में चुनाव लड़े हैं और उस समय जो सीटें बंटवारा हो रही थी और हमारा जो दावा था वो 42 सीटों पर था और हम गठबंधन में ज्यादा सीटें चाह रहे थे, लेकिन सीटों सीट जिस तरीके से कहा गया कि भाई आपको 20 सीट 25 सीट मिलेगा, जो निकल कर आ रहा था बात, वो तो कभी भी ऑथेंटिक बात पब्लिक के बीच में नहीं आ पाया।
हम्म।
उस वजह से चिराग पासवान गए थे। अपने पिता पर किए हुए नीतीश कुमार के प्रहारों पे तो गए नहीं थे। आज एक मौका मिला है जिसको वो चाह रहे हैं कि मैं उसको वो अपनी गलतियों को कवर अप कर दूं, उनको छिपा लूं और और जनता में एक मैसेज चला जाए कि देखिए हम बहुत त्याग किए हैं। ऐसा नहीं है, ये तो जनता के सामने है। छह सीटों को हराने का काम किया है भारतीय जनता पार्टी के चिराग पासवान।
नहीं नहीं, ये चि, Chirag ठीक है, नहीं ठीक है, ठीक है, वो तो फैक्ट है, वो फैक्ट है कि उन छह सीटों पर भी उस समय की लोजपा ने चुनाव लड़ते।
अगर आप भारतीय जनता पार्टी के शुभचिंतक थे तो आप अपने वहां से उम्मीदवार नहीं खड़ा करते। आप माननीय
नहीं ठीक है, लेकिन इस चीज को चिराग पासवान अगर भुनाने की कोशिश कर रहे हैं प्रधानमंत्री के बयान के हवाले से, तो इसमें गलत क्या है? प्रधानमंत्री मोदी जी ने तो क्लियर कहा है कि राज्यसभा में नहीं भेजना चाह रहे थे नीतीश कुमार, आनाकानी कर रहे थे और उन पर, और ये तीस चिराग पासवान के अंदर मैंने महसूस की है, तो गलत क्या कहा है उन्होंने? और यही तीस सीट तो
देखिए, कई कई देखिए, ये अब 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 तो आप ही के बार बातों में विरोधाभास है। तब बारह जनपद खाली होने पर चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को पटना एयरपोर्ट पर क्यों निशाना पर लेकर उन, उनके बारे में राज खोलने के का दावा कर रहे थे? आखिर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के नेताओं के द्वारा क्यों भारतीय जनता पार्टी पे बराबर बयान सुन नहीं सुन लीजिए, क्यों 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 इनके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पूर्व सांसद आदरणीय अरुण बाबू भारतीय जनता पार्टी को लतखोर पार्टी क्यों बताया?
नहीं, ये ये तो आप झगड़ा लगा रहे हैं बीजेपी और चिराग पासवान के बीच में।
इनके प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय राजू तिवारी जी ने क्यों कहा कि हम एक प्रखंड अध्यक्ष इतना वैल्यू भी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जायसवाल जी को नहीं देते हैं? तो इन सब विषयों पर तो यही लोग बोलते रहे हैं ना।
देखिए अब पूरा देखिए पुरानी बातों पे जाइएगा तो एक समय ऐसा भी था कि pashupati paras भी बीजेपी के बारे में बहुत कुछ बोल रहे थे, लेकिन जब गठबंधन में रहते हैं तो गठबंधन धर्म।
अगर ऐसा नहीं, देखिए आप हमको एक भी उदाहरण दिखाइए, आप हमको एक भी उदाहरण दिखाइए आशुतोष जी। हमारे नेता जब से भारतीय जनता पार्टी के साथ, सुन लीजिए, चौदह से, आप चौदह से ही देखिएगा ना, चौदह से तो हमने यही कहा है कि जब तक राजनीति में जीवित रहूंगा तब तक भारतीय जनता पार्टी के साथ रहूंगा, और जब तक जब तक राजनीति करता रहूंगा, हाजीपुर की सेवा करता रहूंगा।
हम्म। जब से भारतीय जनता पार्टी में आया तब की बात नहीं कर रहा हूँ, जिस गठबंधन में थे। नहीं, चौदह से क्यों देखे राजनीति में तो राजनीति में तो जो जिस गठबंधन का पार्ट जब तक रहता है तब तक उस गठबंधन के लॉयल रहता है।
देखिए चिराग पासवान डगरा के बैगन है और इनका अपना राजनीतिक विचार शून्य है। आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने कुछ अच्छे शब्द कहे हैं तो अपने पूर्व में किए हुए पापों को ये कहीं ना कहीं छिपाना चाहते हैं। अच्छी बात है, एनडीए में है, मिलकर लड़ें, लेकिन चूंकि उन्हीं के तरफ से ऐसे अनर्गल दावे किए जाते हैं।
नहीं तो प्रधानमंत्री मोदी जी के कहने का क्या आशय आप निकालते हैं? प्रधानमंत्री मोदी जी के कहने का क्या आशय निकालते हैं आप, क्या है मतलब?
देखिए माननीय प्रधानमंत्री जी दलित अस्मिता की बात कर रहे थे, इसमें और कुछ नहीं है आशुतोष जी।
जी।
आप अगर इसमें बिहार के संदर्भ में अगर कुछ ढूंढना चाहते हैं तो वो नहीं है। माननीय आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो विगत दिनों घटनाक्रम बिहार की राजनीति में किया है उस पर वो निशाना साध रहे थे। चूंकि इंडी गठबंधन के बहुत बड़े नेता नीतीश कुमार हैं और ये तमाम इंडी गठबंधन के नेताओं के दरवाजे पर जाकर भारतीय जनता पार्टी को हराने का कसम खाकर ही लौटे हैं बिहार, और कहीं ना कहीं अपने को संयोजक और इंडी गठबंधन के नेता के रूप में अपने को अभी तक स्थापित करने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन अब ये प्रयास जो है धूमिल हो गया है।
आप आप अच्छा ठीक है, आप इस इन प्रधानमंत्री की बातों से इत्तेफाक रखते हैं कि नहीं कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने रामविलास पासवान के साथ जो सलूक किया था वो नहीं करना चाहिए था?
मैं बिल्कुल इत्तेफाक रखते हैं, सवाल ही पर देखिए देश के दूसरे अंबेडकर स्वर्गीय रामविलास पासवान थे, देश के दूसरे अंबेडकर थे। और जिस तरीके से आज आप पांच किलो अनाज देख रहे हैं कि अस्सी करोड़ लोगों के पास अगर ये पहुंच रहा है तो ये स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की देन थी। माननीय प्रधान, वही तो बात मैं आपके माध्यम से आशुतोष जी, मैं वही बात को फिर दोहराना चाहता हूं कि हमारे स्वर्गीय संस्थापक ने जो लकीर खींची थी कि भारतीय जनता पार्टी के साथ ही हमको राजनीति करना है, चिराग पासवान उस लकीर से बाहर चले गए और एक अपनी अलग लकीर खींचने का प्रयास किए, जिसमें इनको हार इनको देखना पड़ा और कहीं ना कहीं स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के कीर्ति को धूमिल करने का ये प्रयास किए 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में।
नहीं, ये ये आप क्यों नहीं मानते हैं? क्योंकि बीजेपी तो शायद यही मानती है, बोलती बेशक ना हो, कि वो स्ट्रेटेजिकल मूव था और इसका खामियाजा नीतीश कुमार को भुगतना पड़ा, नीतीश कुमार डैमेज हुए भी।
आप देखिए आशुतोष जी, राजनीतिक पत्रकार हैं, बारह जनपद में स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की मूर्ति लगाकर और उस बंगले को आप अनधिकृत तरीके से हथियाने का प्रयास आपने कुचक्र रचा और बाद में कोर्ट के माध्यम से वो बंगला भी खाली करना पड़ा आपको और वो मूर्ति भी वहां से तोड़कर हटानी पड़ी और स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के तस्वीरों को गेट के बाहर आपने फिकवाया साजिशन। चिराग पासवान को अपने कुकृत्य के लिए बिहार की जनता और देश के तमाम लोगों से हाथ जोड़कर माफी मांगनी चाहिए। देखिए, हम माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ में हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस दलित अस्मिता की बात की है, उसी दलित अस्मिता के लिए हम लोग बिहार के सड़कों पर संघर्ष कर रहे हैं।
नहीं, प्रधान देखिए प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मोदी जी ने ही तो चिराग पासवान के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया है चंदन जी।
हमारे नेता बराबर नीतीश कुमार के खिलाफ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में जो नेता रहेंगे हम उनका स्वागत करते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पीठ में अगर खंजर मारने का कोई काम करेगा तो सबसे पहली आवाज अगर कहीं से निकलेगी वह राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी से निकलेगी।
नहीं, उन
आशुतोष जी,
चलिए ठीक है, हम एक एक, एक बार तो मान भी ले कि चिराग पासवान इसमें अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कमोबेश वही चीजें आप भी देख रहे हैं और आप भी अगर वो सहूलियत की सियासत कर रहे हैं तो आप भी वही कर रहे हैं कि दोनों दो नहीं।
नहीं नहीं, हम वो सहूलियत की सियासत नहीं, हम आशुतोष जी देखिए, देखिए आप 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 एक, एक पत्रकार हैं, आपका एक चैनल है, आपका एक प्रतिष्ठित चैनल है, और आप जब किसी भी घटनाक्रम का जब आप अवलोकन करते हैं तो पूर्व में भी हुआ कोई कार्य को आप देखिएगा ना, चिराग पासवान अगर बारह जनपद में अपने पिता की मूर्ति लगाकर तुड़वाते हैं तो ये गलती किसकी है?
चूंकि देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने एकदम क्लियर कहा है जी।
ये चिराग पासवान की है।
अच्छा, प्रधानमंत्री मोदी जी प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो अच्छा अच्छा चंदन जी एक चीज मुझे बताइए।
2020 में भारतीय जनता पार्टी तो उनको नहीं भगाया था। यही चिराग पासवान थे कि एनडीए के द्वारा इनको बैठक का निमंत्रण देकर और फिर कैंसिल किया गया।
नहीं, ठीक ठीक है ठीक है ठीक है, हम तमाम बातों को चलिए ठीक है मान लिए। जहां पर चिराग पासवान के नाम का जिक्र किया उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी ने, वहां पर pashupati paras का भी तो जिक्र कर सकते थे ना वो, चूंकि उत्तराधिकारी रामविलास पासवान के वो भी मानते हैं खुद को अपने आप को कि असल में उत्तराधिकारी हम ही हैं।
देखिए हम देखिए हम शुरू से माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ में हैं, उनके कैबिनेट सुन लीजिए सुन लीजिए सुन सुन लीजिए सुन लीजिए सुन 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 लीजिए सुन लीजिए।
लेकिन आप लोग प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ कुछ मत बोलिएगा, अब टारगेट पे आपके चिराग पासवान है।
देखिए, हर एक व्यक्ति का नाम लेना संभव नहीं है और माननीय प्रधानमंत्री जी के सुन लीजिए सुन लीजिए नहीं नहीं बात बात देखिए एक देखिए हम माननीय प्रधानमंत्री जी के कैबिनेट में हैं और हर हफ्ते माननीय प्रधानमंत्री जी से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की मुलाकात होती है।
बार बार एक व्यक्ति का नाम लेना संभव है, बार बार एक व्यक्ति का नाम लेना असंभव है।
इसलिए हम हम नाम के लिए सुन लीजिए आशुतोष जी, हम नाम के लिए व्याकुल भारत नहीं है, हम नाम के लिए व्याकुल भारत नहीं है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बार नाम लिया और आप लगे डंका पीटने, अपने पुराने गलतियों को खुद ही आप कुरेद कर बाहर निकाल रहे हैं।
मुलाकात होती है, बात होती है, लेकिन सार्वजनिक मंच पर सार्वजनिक मंच पर कभी नहीं होती है। प्रधानमंत्री जी मौका दे रहे हैं तब ना डंका पीटने दे पीट रहे हैं वो, आपको तो मौका भी नहीं मिल रहा है।
तो इनकी गलतियां भी बाहर निकलेंगी ना, अब इनकी गलतियां भी बाहर निकलेंगी, वही तो निकल रही हैं।
गलतियां निकालने का तो ठेका आप लोग ले ही रखे हैं कि भाई चाचा भतीजा आपस में लड़ता रहे और फिर बाकी लोग अपना मजा लेते रहे, यही चीजें तो चल ही रही है।
नहीं देखिए, मजा लेने की बात नहीं है, हम लोग तो चाहते हैं कि राजनीति में ये आगे बढ़े, लेकिन चूंकि राजनीति भी थोड़ा इनको सीखने की जरूरत है। अगर राजनीति में अगर परिपक्व रहते तो आज जमुई की जनता जो है त्राहिमाम त्राहिमाम नहीं कर रही होती।
अब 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 हम क्या माने, किसको सीखने की जरूरत है?
आप सोचिए।
अब ठीक है, मान लीजिए कि वो बहुत नौसिखिए हैं, नए हैं, कुछ नहीं जानते हैं, राजनीति की समझ नहीं है, बावजूद इसके अगर उनकी पूछ हो रही तो आप लोग जेलस फील क्यों कर रहे हैं? क्यों जलन हो रही है आप लोग को?
नहीं नहीं, हम लोग को जेलस नहीं है। हाँ, देखिए, अब देखिए वो उस मंत्रिमंडल से बाहर है चिराग पासवान, उस वो मंत्रिमंडल से बाहर है, वो गठबंधन में वो गठबंधन में अभी अभी आए हैं, हम उस गठबंधन में हैं, हम माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ लगातार संपर्क में हैं और हम नाम के लिए व्याकुल नहीं है, हम <coughs> हम नाम के लिए व्याकुल नहीं है, हम व्याकुल भारत नहीं है चिराग पासवान की तरह।
बावजूद इसके उनके नाम पर बार बार उनको गले मिल रहे हैं, उनका नाम ले रहे हैं। मतलब आप आप हैं ही इसीलिए आपको अंडरएस्टीमेट किया जा रहा है, आप ये समझिए ना फिर तो। चलिए
हम काम करने में विश्वास रखते हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी की जो नीतियां हैं वह वो अपने मंत्रालय के माध्यम से जन जन तक पहुंचाने का प्रयास हम कर रहे हैं।
चलिए चलिए
हाजीपुर उसी में से एक है और हाजीपुर में जिस तरीके से माननीय मंत्री जी ने काम किया है वह अपने आप में एक लैंडमार्क है।
चलिए हम उस पर नहीं जाएंगे, फिर चर्चा लंबी हो जाएगी। हाजीपुर भी देखेंगे किसको मिलता है। खैर, हम इतना ही कहेंगे कि आप एक कुशल प्रवक्ता हैं, पढ़े लिखे लोग हैं और पार्टी का प्रवक्ता उसी को बनाया जाता है जो असहज बातों को भी सहज करके अपने प्रति मोल्ड कर ले और अपनी पार्टी को उसको ये कर ले, तो उसमें आप महारत हासिल महारत हासिल है आपको।
<laughs> यह बहुत बहुत आभार,
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद चंदन जी।
धन्यवाद।